Hello Friends, Welcome to Food Fest with Family and Friends आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Best Noodles Cutlet की रेसिपी ये रेसिपी खाने में जितनी टेस्टी और यम्मी है बनाने में भी उतनी ही आसान है तो चलिए से बनाते हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजे जिससे कि आप मेरी आने वाली नई रेसिपीस को भी देख सकें वो भी विल्कुल फ्री में और वैल आइकन को प्रेस करना ना भूले नूडल कटलिट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कड़ाही में एक किलास के लिवक पानी डाल कर गैस पर गरम करने रख दिया है फिर इसमें एट किया है नूडल का एक पैक और इसे सिर्फ दो मिनट तक ही बॉल करना है और ये देखिए लगभग दो मिनट हो चुके है और अब मैं इन्हें अलग प्लेट में निकाल लूँगी और दो मिनट बॉल होने के बाद जब आप इन्हें निकालेंगे तो आपको लगेगा कि ये अभी पूरे पके ही नहीं है पर जब आप इन्हें थोड़ी दे ठंडा होने रखेंगे तो उसके बाद ये पूरी दरीके से अपनी ही हीट से कुक हो चुके होंगे और अगर थोड़ी कसर रह भी जाएगी तो जब हम इन्हें फ्राइ करेंगे तब ही अच्छे से कुक हो ही जाएगे तो ये अब मैंने देखिए प्लेट में निकाल लिये हैं और इनका पानी कडाई में ही रहने दिया है और ये अब थंडे हो चुके हैं अब मैंने इन्हें एक बोल में पलट लिया है और एक बोईल डालू को मैश कर लेंगे आलू अच्छे से मैश होने के बाद आलू को भी उसी बोल में डाल देंगे और अब मैंने इसमें कुछ वेजिटेविल्स एड़ की है और इसमें एड़ किया है वन टेविल स्पून के लगवग बारी कटी हुई कैपसिकम एक हरी मिर्च के टुकड़े और वन टेविल स्पून चॉप्ड प्याज और धनिया पत्ती और तो टेविल स्पून के लगवग मटर और अब इसमें मसाले आट करने है मसालों में सबसे पहले मैंने नूडल जो मैंने बॉल किया था उसका मसाले का जो पैक बचा है उसको इसमें आट कर लिया है और नमक वन टीस्पून या स्वाधन सार वन फोट टीस्पून हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून लालमिश पाउडर हाफ टीस्पून जीरा पाउडर और अब इन सब को मिक्स कर लेंगे mix करते टाइम ये धियां रखना है कि इन्हें हलके हातों से ही mix करें जिससे के cutlet तयार होने के बाद cutlet तोडने पर अंदर से भी साव डूडल्स दिखाई देंगे तो खाने के साथ साथ ये देखनी में भी बहुत अच्छे लगेंगे और अब मैंने हातों पे हलका सा oil लगा लिया है और अब cutlet को shape देंगे आप अपनी पसंद का कोई भी shape दे सकते हैं मैंने इन्हें इस तरीके से लंबाई में रोल किया है और ये देखिए हमारे सभी cutlet shape ले चुके हैं अब मैंने नूडल का एक पैक और लिया है और इसे हातों से बारिक बारिक टुकड़ों में तियार कर लिया है ये देखिए इस तरह से और ये देखिए तयार हो चुका है और अब एक बोल में तू टेविल स्पून कॉनफला लिया है और टू टेविल स्पून लिया है मैदा और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके इसकी स्लरी बना लेंगे ये देखिए इसकी स्लरी इस तरह के से इसकी थिकनेस होनी चाहिए और साथ में रख लेंगे बारिक की हुए नूडल्स अब कटलेट को सबसे पहले स्लरी में डिप करेंगे और स्लरी की कोटिंग अच्छे से होने के बाद उस पर कोट करेंगे नूडल्स और नूडल्स की कोटिंग होने के बाद उससे प्लेट में रखते जाएंगे नूडल्स की कोटिंग करते टाइम हमें बहुत ज्यादा नूडल्स कोट नहीं करने हैं जितने उस पर आसानी से आए उतने ही रहने दें और ये देखिए सभी कटलेट तयार हैं फ्राई होने के लिए और अब आपको अगर ये बाद में फ्राई करने है या गैस्ट के आने पर गर्मा गर्म ही परोसने है तो इन्हे आप इस stage पर fridge में रख दें और जब भी आपको इन्हें खाना हूए या करमा गर्म सर्व करने है तभी इन्हें फटा-फट फ्रिज से निकालें और करमा गर्म bush noodles cutlet enjoy करें पैन में ओईल गरम हो गया है और अब इन कटलर्स को गरम ओईल में डाल देंगे और कुछ ही देर बाद नीचे की तरब से सिखने पर इन्हें पलट लेंगे ये देखिए नीचे की तरब से अब सिख चुके हैं और इन्हें एक एक करके पलट लेंगे झाल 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 यह देखिए सारे नूडल्स अच्छे से पलट लिया है और फिर से इने एक बार पलट लिया है और चारों तरफ से क्रिस्प और गोल्डन ब्राउन होने तक इने इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे और यह देखिए सभी कटलेट अच्छे से फ्राई हो गए है और अब इने पलेट या थाली में निकाल लेंगे और गर्मा गर्म नूडल्स कटलेट आप अपनी फैमिली एंड फ्रेंट के साथ इन्जॉय कीजिए और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईए और अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसी लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग